हिंदी साहित में स्थाई भावों की संख्या नौ है, इसे नौ न इस्थाई भावों के आधार पर नौ प्रकार के रशो के गरना की जाए İşte लेकिन नऌ प्रकार के स्थाई भावों को कैसे याद किया जाए इसके लिए एक सूत्र है। रहसो उक्रब गृविशन इस प्रकार से ये नौ इस्थाई भाव आपके हो जाएंगे इसी के साथ साथ आप जो रस हम बताये थे स्रीहक वीरो भवियस उसके लिए सरंगार हास करो ना ये सारे रस और सारे इस्थाई भाव इस दोनों को मिला करके आप लोग दोनों सुत्रों को एक साथ याद रखें स्रीहक वीरो भवियस रसो उकृप ग्रिविस्न धन्यवाद